Hello everyone, welcome to NAMDEV ACADEMY. Friends, आज Rajasthan GK का हम टॉपिक करने वाले हैं धार्मिक एवं संत संप्रदाय। और ये टॉपिक इतना इंपॉर्टेंट है कि आपको हर एग्जाम में यहाँ से एक से दो क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो इस टॉपिक से हमने 50 क्वेश्चन है जिनको यहाँ पे कवर किया गया है। ये 50 क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपको करना क्या है, क्विज की फॉर्म में इस को लगाना है और देखना है कि आपको जो ये 50 क्वेश्चन है उनमें से कितने सही होते हैं। गाइस देखो, इन टॉपिक्स की बात करें तो डीपली डिटेल में हर कोई पढ़ता है। गाइस सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन हम करें। और जो ये Rajasthan GK की सीरीज चल रही है इसमें डेली के डेली हम एक टॉपिक पे उस टॉपिक से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस होते हैं, चाहे 70 क्वेश्चन हो, चाहे 70 प्लस क्वेश्चन हो, चाहे 50 क्वेश्चन हो, सारे क्वेश्चंस को कवर कराते हैं। गाइस बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को और देखते हैं पहला क्वेश्चन। यहाँ पे आपसे पहला क्वेश्चन पूछा गया है कि वो कौन से सूफी संत है जिन्होंने नागौर के पास सुवाल गांव में अपना केंद्र बनाकर शांतिपूर्वक प्रचार किया। ऑप्शंस है मोइनुद्दीन चिश्ती, अल्लाह बख्श या फिर रजीउद्दीन हसन या फिर शेख अमीद उद्दीन। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, शेख अमीद उद्दीन जो है वो वो सूफी संत है जिन्होंने नागौर के पास सुवाल गांव जो है वहां पे अपना केंद्र इन्होंने बनाया और वहां पे शांतिपूर्वक प्रचार किया। नेक्स्ट क्वेश्चन, जोधपुर में महामंदिर राजस्थान के कौन से संप्रदाय की प्रमुख गद्दी है? ऑप्शन है रामानुज संप्रदाय, कबीर पंथ, दादू पंथ या फिर नाथ पंथ। तो गाइस हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है नाथ पंथ। नेक्स्ट क्वेश्चन, विष्णु को प्रधान देव मानकर उसकी आराधना करने वाले को क्या कहते हैं? यहाँ पे देखिए कीजिए, यहाँ पे या क्या कहते हैं, या तो ये कर लीजिए या फिर आप कर लो कि विष्णु को प्रधान देव मानकर उसने उसकी आराधना करने वाले क्या कहलाते हैं, ये भी आप कर सकते हो। आपके पास ऑप्शन है शाक्त, नाथ, शैव या फिर वैष्णव। तो गाइस हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी वैष्णव, यहाँ पे राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, जम्ब सागर, जम्ब संहिता, विष्णोई धर्म प्रकाश आदि जो ग्रंथ है ये किस संप्रदाय या फिर कि कहे किस पंथ से संबंधित है? ऑप्शन है विष्णोई संप्रदाय, जसनाथी संप्रदाय, दादू पंथ या फिर लाल दासी संप्रदाय। क्या होगा राइट आंसर गाइस? तो यहाँ पे जो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा विष्णोई संप्रदाय। अब यहाँ विष्णोई संप्रदाय की बात करें तो प्रवर्तक कौन है विष्णोई संप्रदाय के? तो प्रवर्तक है जाम्भोजी। और यहाँ पे इसके मेन मेन केंद्रों की बात करें, लालासर जो कि बीकानेर में है, जांगुल जो कि बीकानेर में है और जांबा जो कि जैसलमेर, ये है इसके मेन केंद्र जो आपको ध्यान रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, लालदासी संप्रदाय का जो प्रमुख स्थल है वो कहाँ पे है? ऑप्शन है शेरपुर, कोलायत, नारायणा या फिर मुकाम तालवा। तो लालदासी संप्रदाय की बात करें तो इसका प्रमुख स्थल जो है वो शेरपुर में, आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए।
नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन से संत हैं, उन संत का हमें नाम बताना है जिनके उपदेश जो है, कौन से संत है, मतलब किस संत के उपदेश इनके ग्रंथ। अब ये जो ग्रंथ है वो क्या है, अनर भवानी जो है इससे संग्रहित है। ऑप्शन है संत रामदास जी या फिर हरि रामदास जी या फिर संत दरियाव जी या फिर संत रामचरण जी। तो क्या होगा गाइस हमारा आंसर? तो जो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी यहाँ पे करेक्ट आंसर है, संत रामचरण जी, ये इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, डीडवाना नागौर में किस लोक संत का जन्म स्थान है? ऑप्शंस देखिए, संत हरिदास जी, संत दरिया जी या फिर हरि रामदास जी या फिर संत रामचरण जी। तो क्या होगा गाइस इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर? आंसर कीजिएगा, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तो आपको ध्यान रखना है इस क्वेश्चन का। तो देखो हमारा जो आंसर हो जाएगा संत हरिदास जी, संत हरिदास जी जो है वो यहाँ पे इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। अब यहाँ पे संत हरिदास जी की बात करें तो देखो यहाँ पे आप देख चुके हो इनका जो जन्म स्थान है वो कहाँ पे है फ्रेंड्स, नागौर में है। और जो सांकला क्षत्रिय परिवार से ये थे, जो संत जो हरिदास जी है वो किस परिवार से थे, सांकला क्षत्रिय परिवार से थे। इनका मूल नाम आपसे पूछा जाए तो इनका मूल नाम है हरि सिंह। और संत बनने से पहले ये क्या थे फ्रेंड्स, संत बनने से पहले ये डकैत थे, ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नारी संत दयाबाई किसकी शिष्या थी ये बताना है। ऑप्शन है संत चरणदास की या फिर संत निम्बार्काचार्य की या फिर संत रैदास की या फिर संत रामचरण की। तो गाइस हमारा आंसर हो जाएगा संत चरणदास की शिष्या थी, तो आंसर होगा option A. Next question, Gopichandra, Bhartari, Gorakhnath आदि किस संप्रदाय से संबंधित है? ऑप्शन है शैव संप्रदाय, नाथ संप्रदाय, शाक्त संप्रदाय या फिर वैष्णव संप्रदाय। तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी नाथ संप्रदाय। इस क्वेश्चन का एकदम करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, पर्यावरण संरक्षण हेतु प्राणों तक का बलिदान कर देने के लिए जो प्रसिद्ध संप्रदाय है वो कौन सा संप्रदाय है? ऑप्शन है जसनाथी संप्रदाय, लालदासी संप्रदाय, विष्णोई संप्रदाय या फिर राम स्नेही संप्रदाय। तो आंसर हो जाएगा विष्णोई संप्रदाय यहाँ पे इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। और विष्णोई संप्रदाय की बात करें तो इससे रिलेटेड फैक्ट मैंने पिछले ही क्वेश्चन में डिस्कस करे। मेन चीज याद रखनी है आपको, इसके प्रवर्तक कौन है, जाम्भोजी। नेक्स्ट क्वेश्चन, रज्जीव जी, सूरदास जी, संतदास जी, जगनीदास जी, माधोदास जी आदि का संबंध जो है वो किस संप्रदाय से है, किस पंथ या फिर किस संप्रदाय से था? ऑप्शन है लालदासी संप्रदाय, दादू पंथ, जसनाथी संप्रदाय या फिर चरण दासी पंथ। तो आंसर हो जाएगा दादू पंथ, यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। गाइस क्या आंसर होगा, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तो इस पे ध्यान दीजिएगा, दादू पंथ आपको याद रखना है। अब देखो ये चीज तो हमने देख ली कि जो दादू पंथ है वो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। गाइस यहाँ पे एक चीज और आपको याद रखनी है, जब दादू संप्रदाय की बात हुई है तो दादू संप्रदाय है, इससे रिलेटेड फैक्ट्स जो है वो भी जानना इंपॉर्टेंट है। तो उनकी थोड़ा सा यहाँ पे दादू संप्रदाय के जो फैक्ट है उनको देखिए सबसे मेन चीज जो आपको याद रखनी है फ्रेंड्स वो क्या रखनी है कि यहाँ पे दादू पंथ की बात हुई है तो संत दादू दयाल है, इनका यहाँ पे आपको पता होना चाहिए कि जन्म कब हुआ, तो 1544 आपको याद रखना है। कहाँ पे हुआ, अहमदाबाद में हुआ। इनके कितने शिष्य थे, एक सौ बावन शिष्य थे, जिनमें से बावन तो प्रमुख और बावन स्तंभ। इसकी रचनाओं की बात करें तो दादू दयाल री वाणी और दुहा रेण वाणी, और मेन चीज भाषा कौन सी, ढूंढानी। पीठ की बात करें तो नारायण जयपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन से संत है जिसकी प्रमुख कृति निशानी थी? ऑप्शंस देखिए, संत रामदास जी, संत हरिदास जी, हरिरामदास जी या फिर संत दरियाओ जी या फिर संत रामचरण जी। क्या होगा गाइस करेक्ट आंसर? तो आपके सामने आंसर आ चुका है। हमारा जो आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का क्या होगा, संत हरि रामदास जी यहाँ पे इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अब यहाँ पे देखो आंसर हम देख चुके हैं, तो थोड़ा सा हम डिस्कस करेंगे संत हरि रामदास जी के बारे में। जन्म और मृत्यु की बात करें तो सिंहथल बीकानेर में इनका जन्म हुआ और वहीं पे इनकी मृत्यु हुई। पिता का नाम श्री भागचंद जी जोशी और गुरु की बात करें मेन इंपॉर्टेंट इनके गुरु कौन थे, तो गुरु थे संत श्री जयमल दास जी। और इनकी प्रमुख कृति कौन सी है, तो कृति कौन सी है, निशानी। अब यहाँ पे जो कृति है इसका, इसमें क्या किन चीजों का उल्लेख किया गया है, तो इसमें उल्लेख किया गया है प्राणायाम, समाधि एवं योग के जो तत्व है इनका उल्लेख इसमें इस कृति में किया गया है। नेक्स्ट, मेवात क्षेत्र एवं दिल्ली में किस संप्रदाय, किस पंथ या फिर किस संप्रदाय का प्रभाव है? ऑप्शन है चरणदासी पंथ, दादू पंथ, लालदासी संप्रदाय या फिर निरंजनी संप्रदाय। तो गाइस हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट आंसर है, चरणदासी पंथ। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में नाथ पंथ जो है इसकी कितनी शाखाएं हैं? ऑप्शन है दो, तीन, चार या फिर पांच। तो देखो नाथ पंथ की बात हुई है जिसकी कितनी शाखाएं, दो। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्नोई संप्रदाय जो है इसके अनुयायियों को कितने नियमों के पालन करने का उपदेश दिया जाता है? तो देखो जो विश्नोई संप्रदाय के जो अनुयायी हैं इनको टोटल उनतीस जो नियम है इनका पालन करने का उपदेश दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा वो पंथ या फिर कौन सा वो संप्रदाय है जिसके साधु विवाह नहीं करते तथा गृहस्थी के बच्चों को गोद लेकर के अपना पंथ चलाते हैं? ऑप्शन है विश्नोई संप्रदाय, रामस्नेही संप्रदाय, दादू पंथ या फिर लालदासी संप्रदाय। तो गाइस हमारा आंसर हो जाएगा दादू पंथ, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा दादू पंथ।
नेक्स्ट, जसनाथी संप्रदाय के अनुयायी जो हैं उनके लिए कितने धर्म नियम हैं? कितने धर्म नियम हैं? तो और यहाँ पे ऑप्शन है सोलह, छब्बीस, बत्तीस या फिर छत्तीस। तो राइट आंसर हो जाएगा थर्टी सिक्स, यहाँ पे करेक्ट आंसर है option D. Next question, Nath संप्रदाय जो है इसका महत्वपूर्ण केंद्र कौन सा है, ये यहाँ पे पूछा गया है। किसका पूछा है? नाथ संप्रदाय का महत्वपूर्ण केंद्र आपसे पूछा जा रहा है कौन सा रहा। ऑप्शन है जयपुर, उदयपुर, जोधपुर या फिर कोटा। नाथ संप्रदाय की बात करें तो इसका जो महत्वपूर्ण केंद्र है वो रहा जोधपुर। आंसर हो जाएगा जोधपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा वो संप्रदाय या फिर कहें कौन सा वो पंथ है जिसके अधिकांश अनुयायी जाट जाति के हैं? ऑप्शन है दादू पंथ, जसनाथी संप्रदाय, चरणदासी पंथ या फिर निरंजनी संप्रदाय। तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन जो बी है ये यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है गाइस, क्या याद रखना है? ये जसनाथ जसनाथी संप्रदाय। तो अब यहाँ पे देखो जसनाथी संप्रदाय की बात हुई है तो क्यों ना थोड़ा हम डिस्कस करें संत जसनाथ जी के बारे में, जिनका जन्म हुआ चौदह सौ बयासी को, कार्तिक शुक्ल एकादशी को इनका जन्म हुआ, बीकानेर में हुआ। और बीकानेर में भी कौन से गांव में हुआ? तो कतरिया सर नाम का एक गांव है वहां पे। और जो इसकी पीठ और प्रमुख केंद्र की बात करें तो कतरिया सर बीकानेर में ही इसके प्रमुख केंद्र और पीठ है। नेक्स्ट, आचार्य तुलसी ने अणुव्रत आंदोलन का सूत्रपात कब किया? ऑप्शन है उन्नीस सौ बयालीस में, उन्नीस सौ उनचास में, उन्नीस सौ पैंतालीस में या फिर उन्नीस सौ बावन में। तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी उन्नीस सौ उनचास में। नेक्स्ट क्वेश्चन, बलिंग जी के गुरु कौन थे? ऑप्शन है दादू दयाल जी या फिर रामचरण जी, सुंदर दास जी या फिर मंगला राम जी। तो गाइस हमारा आंसर क्या हो जाएगा? हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा संत दादू दयाल जी। अब यहाँ पे दादू दयाल जी की बात हुई है, संत दादू दयाल की, तो दादू संप्रदाय के ये संस्थापक थे और इनका जन्म हुआ पंद्रह सौ चौवालीस, आपको याद रखना है फिफ्टीन फोर्टी फोर में इनका जन्म हुआ और ये फाल्गुन शुक्ल अष्टमी को हुआ। कहाँ पे हुआ? अहमदाबाद में हुआ। इनके टोटल कितने सिक्स थे शिष्य थे, एक सौ बावन शिष्य थे, जिनमें से बावन की बात करें तो प्रमुख, और बावन कौन से थे? बावन तो प्रमुख थे और बावन स्तंभ थे, ये भी आपको याद रखना है। इनकी रचनाओं की बात करें तो दादू दयाल रिवाणी और दुहा अरहेड़ वाणी, और इनकी भाषा की बात करें तो भाषा थी ढूंढानी। पीठ कहाँ पे है? पीठ है नारायण जयपुर में। नेक्स्ट, अलखिया संप्रदाय की स्थापना किसने की? ऑप्शन है लालगिरी, भोलानाथ या फिर चरणदास या फिर संत दास जी ने। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। अलखिया संप्रदाय की जो स्थापना की वो की लालगिरी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, नाथमुनि किस संप्रदाय के प्रवर्तक माने जाते हैं? ऑप्शन है शैव संप्रदाय, नाथ संप्रदाय, निम्बार्क संप्रदाय या फिर रामानुज संप्रदाय। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी नाथ संप्रदाय यहाँ पे राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, धधकते अंगारों पर नृत्य करते हुए चलना किस संप्रदाय की प्रमुख विशेषता है? ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गाइस। ऑप्शन है विष्णुई संप्रदाय, लालदासी संप्रदाय, जसनाथी संप्रदाय या फिर रामस्नेही संप्रदाय। हमारा आंसर हो जाएगा जसनाथी संप्रदाय, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। तो आपको याद रखना है फ्रेंड्स जसनाथी संप्रदाय। अब यहाँ पे जसनाथी संप्रदाय की बात करें तो जस संत जसनाथ जी की बात करें तो इनका जन्म कब हुआ? चौदह सौ बयासी में जन्म हुआ, कार्तिक शुक्ल एकादशी को बीकानेर में हुआ और बीकानेर में कतरियासर ग्राम जो है वहां पे इनका जन्म हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन, दादू पंथी कितने प्रकार के होते हैं? ऑप्शन है दो, तीन, चार या फिर पांच। दादू पंथ की बात हुई है तो गाइस दादू पंथ जो है वो कितने प्रकार के होते हैं? चार प्रकार के। नेक्स्ट क्वेश्चन, अभिलेख जो प्राचीन राजस्थान में भागवत संप्रदाय के प्रभाव की पुष्टि करता है वो कौन सा है? ऑप्शन है गटियावाला अभिलेख या फिर हिलियोडोरस का बेसनगर अभिलेख या फिर बुचकला अभिलेख या फिर घोसुंडी अभिलेख। आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी घोसुंडी अभिलेख। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा वो संप्रदाय है जिसका प्रवर्तक दंडधारी लकुलिस जो है इनको माना गया है? ऑप्शन है नाथ संप्रदाय, पशुपात संप्रदाय, निम्बार्क संप्रदाय या फिर गौड़ीय संप्रदाय। हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी पाशुपात संप्रदाय। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंगतल जो है वो किस जिले में है? ऑप्शन है जालोर, जोधपुर, बीकानेर या फिर उदयपुर। सिंगथल की बात हुई है तो कहाँ पे है? बीकानेर में। आंसर हमारा हो जाएगा बीकानेर करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट, राजस्थान में भक्ति आंदोलन जो है इसका अलग जगाने वाले पहले संत कौन थे? ऑप्शंस देखिए, संत रज्जब जी, संत पीपा जी, संत सुंदरदास जी या फिर संत धन्ना जी। आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी संत सुंदरदास जी। नेक्स्ट क्वेश्चन, परनामी संप्रदाय की प्रमुख पीठ कहाँ पे है ये बताना है। ऑप्शंस देखिए, मध्य प्रदेश मतलब भोपाल मध्य प्रदेश, पन्ना मध्य प्रदेश, जयपुर राजस्थान या फिर गांधीनगर गुजरात। तो हमारा आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन बी के साथ हम जाएंगे इस क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में नाथ पंथ जो है इसकी कितनी शाखाएं? ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नाथ पंथ की कितनी शाखाएं हैं? ऑप्शन है दो, तीन, चार या फिर पांच। तो आंसर हो जाएगा दो शाखाएं हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये मुकाम तलवा जो है इसमें किस संत की समाधि है? ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गाइस, ध्यान दीजिएगा आप अच्छे से इस क्वेश्चन पे। ऑप्शन देखिए, ऑप्शन है आपके सामने जसनाथ जी, जाम्भो जी, संत दादू जी या फिर चरण दास जी। तो हमारा आंसर हो जाएगा जाम्भो जी। जाम्भो जी की बात करें तो ये संस्थापक है या फिर हम कहें प्रवर्तक है विश्नोई संप्रदाय के। और इसके यहाँ पे जो आ, मुकाम तालवा, मुकाम तलवा की बात करें तो नोखा और बीकानेर इसमें आता है, तो वहां पे इसकी क्या है समाधि है। ये भी मेन इंपॉर्टेंट चीज है जो इनसे रिलेटेड आपको ध्यान रखनी है।
वो कौन सा संप्रदाय या फिर कहें कौन सा पंथ है जिसके सत्संग अलख दरीबा कहलाते हैं? ऑप्शन है दादू पंथ, लाल दासी संप्रदाय, रामस्नेही संप्रदाय या फिर चरण दासी पंथ। हमारा आंसर हो जाएगा दादू पंथ। नेक्स्ट क्वेश्चन, संत रामचरण जी ने रामस्नेही संप्रदाय जो है इसकी किस शाखा की नींव डाली? ऑप्शंस देखिए, ऑप्शंस आपके सामने गाइस, आंसर कीजिएगा क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। ऑप्शंस ऑप्शंस देख सकते हो, रैना, सिंहतल, शाहपुरा या फिर खेपाड़ा। क्या होगा आंसर गाइस? तो यहाँ पे हमारे आंसर की बात करें तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी शाहपुरा। नेक्स्ट, कौन से वो संत है जिन्होंने हिंदू मुस्लिम समन्वय की भावना जो है इसको प्रोत्साहन दिया? ऑप्शन है संत हरिदास जी, दरियाव जी, हरि रामदास जी या फिर संत रामदास जी। आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। जो दरियाव जी जो हैं ये वो संत है जिन्होंने हिंदू मुस्लिम समन्वय की जो भावना है इसको प्रोत्साहन दिया। दर्जी समुदाय जो है वो किस लोक संत को अपना आराध्य देवता मानते हैं? ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गाइस, ध्यान दीजिएगा अच्छे से। ऑप्शंस है संत पीपा, संत सुंदरदास, संत घन्ना या फिर संत जयमलदास। तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए संत पीपा। अब यहाँ बात करेंगे संत पीपा जी के बारे में। तो जन्म की बात करें तो 1525 में 1525 ईस्वी में इनका जन्म हुआ। चंद्र पूर्णिमा को गागरेन दुर्ग के जो एक मतलब के राजा जिनका नाम है खींची चौहान, इनके जो कड़ावा राव के यहाँ पे इनका जन्म हुआ। और मेन इंपॉर्टेंट चीज, इनके बचपन का नाम प्रताप सिंह, इनके माता का नाम लक्ष्मीमती और इनका जो गुरु है, गुरु का नाम क्या है ये काफी इंपॉर्टेंट है, रामानंद जी। और जो संत ये जो पीपा जी हैं ये वस्त्रों की सिलाई का कार्य करते थे और जो दर्जी समुदाय के जो लोग हैं वो पीपा जी को अपना आराध्य देवता मानते हैं। और ये समदड़ी ग्राम जो कि है बाड़मेर में, वहां पे इनका क्या है, मंदिर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कुजल्य स्वरूप ग्रंथ जो है वो किस संप्रदाय से संबंधित है? ऑप्शन है सिख संप्रदाय, परिणामी संप्रदाय, अलखिया संप्रदाय या फिर राजाराम संप्रदाय। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यहाँ पे करेक्ट आंसर है परिणामी संप्रदाय। नेक्स्ट क्वेश्चन, माननाथी पंथ का जो प्रमुख केंद्र है वो कहाँ पे है? ऑप्शन है जोधपुर, जयपुर, उदयपुर, कोटा। तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए जोधपुर में। माननाथी पंथ की बात हुई है तो इसका प्रमुख केंद्र कहाँ पे है? जोधपुर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वो कौन सा संप्रदाय है जिसमें विष्णुई संप्रदाय जो है इसकी तरह हरे वृक्ष को नहीं काटने एवं अधिकाधिक वृक्षारोपण करने के उपदेश दिए जाते हैं? हमें उस संप्रदाय का नाम बताना है। ऑप्शन है नवल संप्रदाय, गुदर संप्रदाय, अलखिया संप्रदाय या फिर राजाराम संप्रदाय। तो फ्रेंड्स हमारा आंसर हो जाएगा राजाराम संप्रदाय, ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है।
भगवान शिव की उपासना करने वाले क्या कहलाते हैं? क्या पूछा है? भगवान शिव की उपासना करने वाले क्या कहलाते हैं? ऑप्शन है नाथ, शैव, शाक्त या फिर वैष्णव। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी जो है शैव, यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा वो संप्रदाय है जिसमें भैरव को शिव का अवतार मानकर पूजा की जाती है? ऑप्शन है नाथ संप्रदाय, वैष्णव संप्रदाय, रामानंदी संप्रदाय या फिर कापालिक संप्रदाय। तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी जो है वो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के लोक संत पीपा के अनुसार मोक्ष का प्रमुख साधन क्या है? ऑप्शन है मूर्ति पूजा, तपस्या, यज्ञ या फिर भक्ति। तो हमारा आंसर हो जाएगा तपस्या। अब यहाँ पे संत पीपा जी की बात करें तो संत पीपा जी के बारे में सारी चीजें मैं डिस्कस कर चुकी हूँ। 1525 में इनका जन्म हुआ, चैत्र पूर्णिमा को गागरोन दुर्ग में इनका जन्म हुआ, राजा खींची चौहान कड़ावा राव के यहाँ पे। और इनका जो बचपन का नाम है प्रताप सिंह, माता का नाम लक्ष्मीवती और इनके गुरु का नाम है रामानंद जी। और जो संत पीपा जी की बात करें तो ये वस्त्रों की सिलाई का कार्य करते थे और दर्जी समाज के जो समुदाय के जो लोग हैं वो पीपा जी को, संत पीपा जी जो है इनको अपना आराध्य देवता मानते हैं। नेक्स्ट, भीलवाड़ा जिले में राजस्थान का कौन सा संप्रदाय है जिसकी पीठ स्थित है? ऑप्शन है वल्लभ संप्रदाय, निम्बार्क संप्रदाय, रामानुज संप्रदाय या फिर दादू संप्रदाय। आंसर हो जाएगा रामानुज संप्रदाय, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के वल्लभ संप्रदाय का प्रमुख धार्मिक स्थल जो है वो कहाँ पे है? ऑप्शन है नाथद्वारा, काकरोली, किशनगढ़ या फिर उदयपुर। हमारा आंसर हो जाएगा नाथद्वारा, यहाँ पे राइट आंसर है ऑप्शन ए। राजस्थान के जो वल्लभ संप्रदाय है इसका प्रमुख धार्मिक स्थान जो है वो कहाँ पे है फ्रेंड्स? नाथद्वारा में। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान राज्य में वैष्णव धर्म जो है इसका सर्वप्रथम उल्लेख कहाँ मिलता है? ऑप्शन है बैराट लेख में, पुराणों में, घोसुंडी लेख में या फिर इनमें से कोई नहीं। तो हमारा आंसर हो जाएगा घोसुंडी लेख जो है उसमें राजस्थान राज्य में जो ये वैष्णव धर्म है इसके इसका उल्लेख मिलता है घोसुंडी लेख में। नेक्स्ट क्वेश्चन, दादू मोक्ष प्राप्ति के लिए आवश्यक समझते हैं, किसको समझते हैं आवश्यक, ये आपको बताना है। ऑप्शन है सत्संग को या फिर गुरु द्वारा मार्गदर्शन को या फिर संन्यास ग्रहण करने को या फिर साधना करना। तो हमारा आंसर हो जाएगा गुरु द्वारा मार्गदर्शन करना, इसको मोक्ष प्राप्ति का आवश्यक समझते हैं कौन? दादू। अब यहाँ पे दादू की बात हुई है दादू दयाल की, तो दादू दयाल की बात करें तो दादू संप्रदाय के ये संस्थापक है। इनका जन्म हुआ 1544 को, इनका अहमदाबाद में जन्म हुआ और इनके शिष्य कितने? एक सौ बावन शिष्य हैं, जिनमें से बावन प्रमुख है और बावन स्तंभ हैं। भाषा कौन सी है? ढूंढाड़ी।
नेक्स्ट, राजस्थान में विश्नोई संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? बताया था। ऑप्शन है कबीर, रामचरण, झांबोजी, दादू। तो आंसर हो जाएगा झांबोजी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भक्ति आंदोलन राजस्थान में फैलाने वाले जो संत थे वो कौन से थे? ऑप्शन है निम्बार्क, नानक, दादू, सूरदास। तो आंसर हो जाएगा दादू। दादू वो संत थे, दादू दयाल, जिन्होंने भक्ति आंदोलन जो है इसको राजस्थान में फैलाया। नेक्स्ट क्वेश्चन, बलिंदी के गुरु कौन थे? बलिंदी के गुरु पूछा गया है। ऑप्शन है सुंदरदास जी, रामचरण जी, मंगलाराम जी, दादू दयाल। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी दादू दयाल, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। और दादू दयाल जी के बारे में सारी चीजें बता चुकी हूँ। जन्म कब हुआ, मेन इंपॉर्टेंट पंद्रह सौ चौवालीस। फ्रेंड्स पंद्रह सौ चौवालीस में इनका जन्म हुआ। भाषा कौन सी, ढूंढाड़ी। रचनाएं कौन सी, दादू दयाल रिवाणी और दुआ हरेण वाणी। और इसके शिष्य कितने थे, एक सौ बावन शिष्य थे, जिसमें से बावन की बात करें तो बावन प्रमुख, बावन तो प्रमुख और बावन की बात करें तो बावन स्तंभ, ये भी याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मंत्र प्रकाश किस संत के आध्यात्मिक विचारों का संकलन है? ऑप्शन है संत लालदास जी, संत सुंदरदास जी, संत चरणदास जी या फिर संत हरिदास जी। आंसर हो जाएगा संत हरिदास जी जो है वो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब बात करें संत हरिदास जी की, जन्म कहाँ पे हुआ? इनका जन्म हुआ कापडोद नागौर में इनका जन्म हुआ और एक क्षत्रिय परिवार में इनका जन्म हुआ जिसका नाम है सांकला क्षत्रिय परिवार। इनका मूल नाम है हरि सिंह और संत बनने से पहले ये एक डकैत थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के संत जाम्भोजी जो है वो किसके शिष्य थे? ऑप्शंस देखिए फ्रेंड्स, आपके सामने ऑप्शंस यहाँ पे हैं। ऑप्शंस आप देख सकते हो, धन्ना जी, गुरु गोरखनाथ जी, चरणदास जी या फिर मीराबाई। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी बी जो है गोरखनाथ जी, ये यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। संत जाम्भोजी जो है वो गोरखनाथ जी के शिष्य थे। और दूसरी चीज आपको ये भी याद रखनी है कि जो संत जाम्भोजी जो है वो वैष्णोई संप्रदाय है, इसके संस्थापक या फिर हम कहें इसके प्रवर्तक भी थे। ये चीजें हैं जो इंपॉर्टेंट है। तो गाइस देखिए फिफ्टी प्लस क्वेश्चन किए हैं हमने। तो वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर दीजिए। चैनल पे आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ ही साथ जो बेल आइकॉन है उस पर क्लिक कर ले ताकि जो भी हम वीडियो डालें उसका जो नोटिफिकेशन है वो आपको ईजीली मिल सके। Thank you for watching this video.